नमस्कार दोस्तों, Web Mind चैनल में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल में ब्लैक फास्ट प्रॉक्सी एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल में कैसे यूज़ कर सकते हो। और दोस्तों इस एप्लीकेशन को यूज़ करके आप जो है फास्टेड सर्वर कनेक्ट कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप जानना चाहते हो कि इस एप्लीकेशन को कैसे यूज़ करते हैं तो सबसे पहले गाइस आपको जो है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना है। सब्सक्राइब करने के लिए बाद बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लेना। और चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको करना क्या, आपको सिंपली प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको black fast speed proxy application search करना और आपके सामने ये वाली ऐप आ जाएगी। तो आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करें, इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं आपके मोबाइल में ये एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगी। और डाउनलोड करने के बाद सिंपली गाइस आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस एप्लीकेशन का कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। तो आपको इस एप्लीकेशन को कम्प्लीटली ओपन होने देना है। और इसके बाद गाइस इस एप्लीकेशन में आपको जो है बहुत सारी कंट्री के सर्वर्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ से आपको ऐड को कट कर लेना है और यहाँ पर आप देखते हो इस तरीके से एप्लीकेशन ओपन हो जाती है। और यहाँ पर आपको फास्ट सर्वर के आगे आपको इस एरो पर क्लिक करना है। और इसके बाद गाइस यहाँ पर आपको जो है दो कंट्रीज़ यहाँ यहाँ पर आपको एक यूनाइटेड स्टेट कंट्री यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको जो अलग अलग सर्वर भी मिल जाएंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल मेरे मोबाइल में दो ही, एक ही सर्वर यहाँ पर शो कर रहा है। यहाँ पर एक ही कंट्री के दो सर्वर यहाँ पर शो कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको जितनी भी कंट्री शो करती है उसे आप जिस भी कंट्री का सर्वर कनेक्ट करना चाहते हो उसे आप कनेक्ट कर सकते हो। फिलहाल यहाँ पर मैं स्मार्ट सर्वर पर क्लिक कर लेता हूँ, जिससे कि दोस्तों जो भी फास्टेस्ट सर्वर होगा वो कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो कनेक्टिंग यहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है। आपको कुछ टाइम वेट करना और गाइस आपके मोबाइल में यहाँ पर ये कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ ऐड आएगी तो यहाँ से ऐड को स्किप करना है। और गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो है फास्टेड सर्वर कनेक्ट हो चुका है और ऊपर की ओर आपको जो है वीपीएन का आइकन मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आप इसे डिसकनेक्ट करना चाहते हो तो फिर से आपको जो है इस ऑप्शन पर टिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक नहीं होता है तो यहाँ से आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस आपको कनेक्टेड पर क्लिक करना है या फिर गाइस आपको ऑफ पर क्लिक करना है। जैसे आप ऑफ पर क्लिक करोगे तो गाइस आपका ऑप्शन ये जो है यहाँ पर ये डिसेबल हो जाएगा, या फिर गाइस आपको कनेक्टेड ऑप्शन पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपका जो है डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कनेक्टेड ऑप्शन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर ये डिस्कनेक्ट हो चुका है। और इसके बाद यहाँ से आपको जो इस एरो पर क्लिक करना और यहाँ पर इस तरीके से जो आपका जो है डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप जो है ब्लैक प्रॉक्सी एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो और इसको यूज़ करके फास्टेड सर्वर को आप अपने मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो मैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।